पत जड़ हुए बिना पेड़ पर नए पत्ते नहीं आते, ठीक उसी तरह कठिनाई और संगर्ष सहे बिना इंसान के भी अच्छे दिन नहीं आते बुरी आदतें अगर वक्त पर ना बदली जाए तो वे आदतें आपका वक्त ही बदल देती हैं कल की फिक्र मत करो, जिस रब ने आज तक संभाला है, वो आगे भी संभाल लेगा जहर में उतना जहर नहीं होगा, जितना जहर कुछ लोग दूसरों के लिए अपने अंदर रखते हैं देड से बनो, पर जरूर कुछ बनो, क्योंकि वक्त के साथ लोग खहरियत नहीं पूछते, हैसियत पूछते हैं इस छोटी सी जिंदगी से बड़ा सा सबग मिला है जनाब, रिष्टा सब से रखो, पर उमीद किसी से भी नहीं अपना पंचल के जिसकी आँखों में, ऐसा कोई एक ही मिलता है लाखों में अच्छे इंसान में एक भुरी आदत होती है, कि वो सब को अच्छा समझता है कौन कहता है कि पैसा सब कुछ खरीच सकता है, दम है तो तूटे हुए विश्वास को खरीच के दिखाओ जहां आपकी एहमियत ना हो, वहाँ जाना बंद कर दो, चाहे वो किसी का घर हो या किसी का दिल एहंकार के अंधे इंसान को ना तो अपनी गलतिया दिखती हैं और ना ही दूसरे इंसानों में अच्छी बाते याद रखना कोई नहीं मरता किसी के बिना क्योंकि ये वक्त सब को जीना सिखा देता है जिन्दगी एक बार मिलती है ये बात बिलकुल गलत है सिर्फ मौत एक बार मिलती है जिन्दगी तो हर रोस मिलती है रोए बगेर तो प्यास भी नहीं करता यह है तो जिन्दगी है जनाब ऐसे कैसे कड़ जाएगी जिन्दगी में दो लोगों से हमेशा दूर रहना एक बिज़ी और दूसरा घमनडी क्योंकि बिज़ी इनसान अपनी मर्जी से बात करेगा और घमनडी इनसान अपने मतलब से याद करेगा जिन्दगी में उतार चड़ाव का आना बहुत जरूरी है क्योंकि इसी जी में भी सीधी लाइन का मतलब मौत होता है ये दिल तो ख्वाहिशों में अटका रहा और जिन्दगी हमें जी कर चलती बनी खुबसूरती दिल और जमीर में होनी चाहिए लोग बेवज़े उसे शकल और कपड़ों में तलाशते हैं इनसान क्या है उसका ज़्यादा महत्व नहीं है इनसान में क्या है उसका बहुत ज़्यादा महत्व है वक्त तो खामखा बदनाम है बदलता तो सरफ इनसान है सच सुनने से नजाने क्यूं कतराते हैं लोग तारीफ चाहे जूठी हो सुनकर खूब मुस्कुराते हैं लोग मिजास यूँही ना चिड़चिडा कीजिए कोई छोटी बाते करें तो दिल बढ़ा कर लीजिए समय हर समय को बदल देता है बस समय को थोड़ा समय चाहिए किसी रिष्टे का अंत तब होता है जब एक का हद से ज़दा प्यार और परवा दूसरे को बोज लगने लगता है जो जिन्दगी की कश्मकश को समझ गया वो खामोश हो गया नादान हैं वो लोग जो बिना बात पहस करते हैं जिस परिवार का मुख्या ही अन्याय पर भीश्व पिता महा की तरह मौन रहे तो उस परिवार में महाभारत का सरजन तय है